Hello students, uh, Raj Computers welcomes you all for online education. So आज का फर्स्ट टॉपिक है excel एंड excel में आप लोग को आज मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक सिखाने वाला हूँ, that is pivot table. Okay, so Excel आप लोग ने ऑलरेडी सीखा है या फिर सीखा रहेगा या फिर नहीं भी सीखा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो, आज के जो टॉपिक में आपको जो pivot table के रिलेटेड आपको जो नॉलेज देने वाला हूँ वो आपको बहुत अच्छी तरह से आपको लेना है। पूरा वीडियो एंड तक देखो तो आपको पूरे टॉपिक में अच्छी से अच्छी जानकारी मिलेगी, बिकॉज ये जो pivot table है ना बहुत इंपॉर्टेंट है excel में, बिकॉज आज की तारीख में जितने भी कॉर्पोरेट लेवल पे आप किधर भी काम करने जाओगे और excel का काम आता है वहाँ पे 90% यूज़ pivot table का यूज़ होता है, बिकॉज ये अकेला excel में ऑप्शन है जो कितना भी कॉम्प्लिकेटेड डेटा रहेगा, कितना भी वास्ट डेटा रहेगा, उसको इजी वे से समराइज करके रिप्रेजेंट करेगा। ओके, सो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ pivot table. सो चलो स्टार्ट करते हैं। एंड excel में फर्स्ट टॉपिक में आज आपको सिखाने वाला हूँ pivot table. दो आप लोग ने ये टॉपिक सीखा रहेगा, अगर नहीं भी सीखा है तो ये पूरा वीडियो अगर आप एंड तक देखोगे तो आपको पूरी excel के ये टॉपिक के रिलेटेड जानकारी मिल जाएगी। एंड ये जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, बिकॉज अगर आप जब भी कंपनीज लेवल पे काम करने जाओगे ना तभी pivot table का आपको बहुत बहुत यूज़ होने वाला है। सो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वो अभी मेरे पास यहाँ पे excel की एक शीट रेडीमेड मैंने ले ली है और ये मेरे पास एक रैंडम डेटाबेस मैंने यहाँ पे ले लिया हुआ है, जिसमें मेरे पास यहाँ पे एम्प्लॉय के कोड्स है, नेम्स है, डिपार्टमेंट है, रीजन्स है, ब्रांच है, उसकी डिफरेंट डिफरेंट डेट्स, मैंने कौन से डेट पे एम्प्लॉय ज्वाइंट हुआ था वो मैंने यहाँ पे ले लिया है, उसकी सैलरीज क्या है, उसके स्टेटस क्या है, वो मैंने यहाँ पे रैंडम डेटाबेस ले लिया, राइट। अभी ये डेटा को मुझे अभी करना क्या है स्टूडेंट्स कि यहाँ पे कि आ, मुझे पता चले कि कौन से डिपार्टमेंट में, कौन से रीजन में कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं और उस कौन सी कौन सी जगह पे काम कर रहे हैं। यानी ये डेटा को मुझे ये लेवल पे समराइज करना है और इजी वे से रिप्रेजेंट करना है। सो, ये एक ही ऑप्शन है अपने पास, अगर ये डेटा को सिंपल वे से रिप्रेजेंटेशंस करना है और जितना भी कॉम्प्लिकेटेड रहता रहेगा, वास्ट डेटा रहेगा, उसको भी रिप्रेजेंट इजी वे से करना हो, तो अपने पास एक ऑप्शन है excel में, that is insert pivot table. Okay, so ये जो pivot table नाम का एक ऑप्शन है excel में, जो easy to arrange summarise a complex data in a pivot table. Okay, so सबसे पहले pivot table पे क्लिक करना है। अभी यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है that is select a table of range, यानी ये पूरा टेबल ऑफ रेंज आपको सिलेक्ट करना है। Simply click here and select the entire table array. Okay, normally मैंने ये डेटा सेलेक्ट कर दिया। अगर आपको pivot table नई वर्कशीट पे चाहिए तो आप न्यू वर्कशीट पे ले लो, अगर आपको यहाँ पे ही बाजू में चाहिए तो हम लोग एग्जिस्टिंग और लोकेशन अपने को डिफाइन करना पड़ेगा।
लेकिन मुझे चाहिए नई वर्कशीट पे, तो मैंने यहाँ पे न्यू वर्कशीट ले लिया एंड मैंने यहाँ पे ओके किया। तो जैसे मैंने नई वर्कशीट करके मैं जैसे यहाँ पे ओके कर रहा हूँ, तो यहाँ पे पूरा Pivot Table के रिलेटेड यहाँ पे, यहाँ पे आपको एक फॉर्मेट आएगा। यहाँ पे Pivot Table के फील्ड्स आ रही है जिसमें उसका नाम, department, region, branch, date, salary, status, ये सब डिफरेंट डिफरेंट क्या आया पता है आपको, जिसमें आपने यहाँ पे जितने भी कॉलम्स के टाइटल्स थे ना, वो सारे टाइटल्स आपको यहाँ पे रिप्रेजेंट होंगे। ओके, उसके बाद ये फोर मेजर पार्ट है पिवोट के कि आपको किस हिसाब से आपको डेटा दिखाना है। अगर मैं बात करूं कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे मेरे पास, यहाँ पे मैंने, मेरे पास यहाँ पे डिपार्टमेंट है, मैंने यहाँ पे डिपार्टमेंट को क्लिक करके जैसे मैं रोज के अंदर डाल रहा हूँ, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे देखो admin, CCD, director, finance, marketing, OL, personal, ये सारे आपको रो में रिप्रेजेंट हो रहे हैं। अभी यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल डिपार्टमेंट का तो हो गया, मैंने यहाँ पे रीजन मैंने कॉलम के अंदर डाल दिया, तो यहाँ पे दिख रहा है आपको ईस्ट, नॉर्थ, साउथ, वेस्ट, यानी जितने भी रीजन थे वो सब मेरे को कॉलम फॉर्मेट में रिप्रेजेंट हो रहे हैं। अभी मुझे क्या चाहिए कि एडमिन वाले की ईस्ट में टोटल कितनी सैलरी जा रही है, मुझे वो पता करना है। सो आपको सिंपल सैलरी यहाँ पे दिख रहा है, क्लिक करके आपको सीधा वैल्यूज के अंदर आ जाओ। सो यहाँ पे आपको इजीली दिख रहा है कि एडमिन वाले की ईस्ट में टोटल 41,000 समथिंग सैलरी जा रही है, नॉर्थ वाले की इतनी, साउथ की इतनी, वेस्ट की इतनी, ग्रैंड इतनी टोटल, बराबर। सो आई होप आपको इतना तो समझ में आया रहेगा इजीली, बिकॉज एकदम ईजी है, कुछ प्रॉब्लम ही नहीं है इसमें। उसके बाद अभी ये पिवोट में और किस तरह से एनालिसिस कर सकते हैं, वो पिवोट में कौन से कौन से ऑप्शन है वो मैं आपको बताता हूँ। ये एक फर्स्ट स्टेप तो आपको सबको पता चला कि हम लोग ने इंसर्ट में गए थे, पिवोट में गए थे, उसके बाद ये सिलेक्ट किया, न्यू वर्कशीट किया, ओके किया, ओके। उसके बाद ये पूरा टेबल आ गया, उसमें हम लोग ने सिंपली ड्रैग एंड ड्रॉप किया है एंड इसके हिसाब से मुझे यहाँ पे डेटा इस वे से रिप्रेजेंट हो रहा है। सो, uh, स्टूडेंट्स, तो जिस तरह से हम लोग ने देखा कि यहाँ पे पूरा रो लेबल्स में आपको यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहा है, that is our department, and column label में यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहा है हमारा रीजन। सो यहाँ पे पूरा आपको रीजन वाइज आपको डेटा सॉर्ट मिलेगा एंड यहाँ पे आपको, अ, कॉलम में यहाँ पे आपको पूरा मिल रहा है that is department wise. Okay, so ये एक बार होने के बाद अभी मैं सबसे पहले आपको से-, दिखाना चाहता हूँ, अ, कि जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि मुझे क्या करना है ये डेटा में, कि मुझे डिपार्टमेंट में कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ कौन से कौन से रीजन में काम कर रहे हैं एंड कौन से कौन से लोकेशन में लोकेटेड है। ओके, सो उस तरह से अगर हमको यही डेटा में बताना है तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा डिपार्टमेंट भी आ गया, यहाँ पे हमारा रीजन भी आ गया। अगर आपको यहाँ पे एम्प्लॉयज़ ऐड करने हैं तो सीधा आप सिर्फ click on the employees name and सीधा यहाँ पे नीचे ड्रैग कर दो तो यहाँ पे आपके एम्प्लॉयज़ भी यहाँ पे ऐड हो सकते हैं। ओके, सो यहाँ पे आपको इजीली यहाँ पे रिप्रेजेंट हो रहा है ऐसे कि आपको हर एक डिपार्टमेंट में कौन से कौन से रीजन में कौन से कौन से एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं, उसकी एग्जैक्टली सैलरी क्या है, वो भी आपको यहाँ पे डेटा में इजी से रिप्रेजेंट हो रहा है। ओके, सो अभी स्टूडेंट्स अभी इसमें और भी कुछ ऐड करना चाहते हो तो आप इजीली कर सकते हो। और एल्स अभी मैंने क्या किया यहाँ पे कि ब्रांच को मैंने ले लिया फिल्टर में। अगर आप बोलोगे कि नहीं सर मुझे ब्रांच रोज़ में भी चाहिए तो आप रोज़ में भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। कि जैसे मैं डिपार्टमेंट के नीचे डाल दूँ तो यहाँ पे दिख रहा है एडमिन में आगरा में अनुराधा करके एक, अ, एम्प्लॉयज़ काम कर रहा है, बैंगलोर में दिशा है, कलकत्ता में सूरज है, कटक में आलोक है। तो इस तरह से आपको पूरा डेटा यहाँ पे रिप्रेजेंट आपको यहाँ पे हो सकता है। ओके स्टूडेंट्स, सो अगर सपोज आप यहाँ पे ब्रांच रोज में नहीं डालते, आप बोलोगे कि नहीं मुझे फिल्टर में डालना है, तो फिल्टर का यूज़ किस तरह से करेगा कि आप जो भी ब्रांच यहाँ से सिलेक्ट करोगे, कि फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ से सिलेक्ट किया अली, आगरा फॉर एग्जांपल, ठीक है, एंड आगरा करके मैंने यहाँ पे ओके किया, तो आगरा में एडमिन में कितने एम्प्लॉयज़ है, मार्केटिंग में कितने हैं, पर्सनल में कितने हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कितने, उतने ही एम्प्लॉयज़ आपको यहाँ पे दिखेंगे। आप बोलोगे सर नहीं मुझे आगरा के साथ और एक लोकेशन को ऐड करना है, तो आप यहाँ पे सीधा चेन्नई पे, मैंने यहाँ पे और एक क्लिक किया चेन्नई पे एंड मैंने यहाँ पे ओके किया, तो आपको आगरा और साथ चेन्नई का भी यहाँ पे डेटा दिखेगा। ओके स्टूडेंट्स, सो अगर आप बोलोगे नहीं सब देखना है तो आप यहाँ पे क्लियर ऑल करो एंड ओके कर दो, तो उससे आप पूरा डेटा यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। सो, ये हमारा पूरा जिस तरह से बेसिक्स पिवोट, जिसमें आप सिर्फ ड्रैग एंड ड्रॉप करके इतना ही डेटा को एनालिसिस करना है। अगर आप बोलोगे कि नहीं सर इसमें और थोड़ा एक्सपांड होना चाहिए और थोड़ा कुछ होना चाहिए, तो यहाँ पे देखो सम ऑफ सैलरी दिख रहा है आपको, यानी हर एक का सम ऑफ सैलरी दिख रहा है कि यहाँ पे आकाश का यहाँ पे टोटल वेस्ट में काम कर रहा है और इतना सैलरी कमा रहा है। ओके, अगर सपोज मैं यहाँ पे रोज में से नेम को निकालना है तो simply click and drag wherever, किधर भी आउटसाइड ड्रैग कर दो, तो इसी के साथ वापस ये नॉर्मल आपको डेटा दिखेगा जिसमें डिपार्टमेंट एंड रीजन मेंशंस यहाँ पे है। ओके, सो उसके बाद अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि फॉर एग्जाम्पल ये डेटा हो गया, अभी इसमें मुझे और थोड़ा ईजी वे से एनालाइज करना है कि मुझे काउंट करना है कि एडमिन में ईस्ट में कितने नंबर ऑफ एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं। अभी जो यहाँ पे आपको दिख रहा है वो टोटल सैलरी दिख रही है। ओके स्टूडेंट्स, अगर आपको यहाँ पे काउंटिंग फॉर्मेट में चाहिए तो आप यहाँ पे सम ऑफ सैलरी के वहां पे क्लिक करो, उसमें यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है that is value field setting, और यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सम की जगह पे काउंट एंड यहाँ पे ओके करो, ठीक है। सो यहाँ पे आपको देखो दिख रहा है कि एडमिन में इसमें थ्री एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं, नॉर्थ में फोर एम्प्लॉयज काम कर रहे हैं, साउथ में टू है, वेस्ट में वन है, तो total number of employees are working in admin that is ten. वैसे ही सीसीडी, वैसे ही डायरेक्टर, वैसे ही फाइनेंस, वैसे ही marketing, OL, personal, research and development and sales. तो total number of employees we have 76 employees in our company. समझ में आया स्टूडेंट्स आपको?
आई होप आपको सबको समझ में आ रहा है। मेरी स्पीड थोड़ी आपको फास्ट लग रही रहेगी, लेकिन ये वीडियो में आपको बहुत इजीली समझ में आ सकता है आपको, अगर आप ध्यान से वीडियो देख रहे हो तो। ओके, सो ये मैंने आपको बताया वैल्यू फील्ड सेटिंग में सम काउंट, वैसे ही आप एवरेज ले सकते हो, मिनिमम ले सकते हो, मैक्सिमम ले सकते हो, जो भी आपको करना है स्टूडेंट आप इजीली यहाँ पे सेलेक्ट करके कर सकते हो, जैसे मैंने अभी यहाँ पे सम ही रखा है। ओके, सो स्टूडेंट्स, जिस तरह से हम लोग ने वैल्यू फील्ड सेटिंग में यहाँ पे देखा, सो वैसे हम लोग सम मिनिमम मैक्सिमम कर सकते हैं। अभी यहाँ पे मैंने समेशन लिया है। अभी पिवोट में इतना तो हम लोग ने सीख लिया कि किस तरह से ड्रैग एंड ड्रॉप करके डेटा को एनालिसिस कर सकते हैं, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे पिवोट में ऑप्शंस है जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। जैसे हम लोग बाहर क्लिक करते हैं कोई भी सेल पे, तो हम लोग को अब तक व्यू टैब तक ही यहाँ पे टैब्स दिख रही है, लेकिन जिस तरह से जैसे आप लोग पिवोट के इनसाइड अगर आपने क्लिक किया है तो आपको देखो यहाँ पे pivot table टूल्स आ रहे हैं, यहाँ पे एनालिसिस एंड डिज़ाइन दो नए ऑप्शंस आएंगे, एंड एनालिसिस टैब में there are so many different different kind of option जो बहुत बहुत यूज होते हैं pivot table में, जो मैं आपको अभी धीरे धीरे बताऊंगा। ओके, सो सबसे पहले मैं आपको पिवोट में दिखाना चाहता हूँ कि ये देखो एक ग्रुप सिलेक्शन अनग्रुप कुछ हाईलाइट नहीं हो रहा है। अब ये क्यों क्यों नहीं हो रहा है? बिकॉज यहाँ पे कोई भी टाइप के यहाँ पे अब तक हम लोग ग्रुप्स नहीं बना सकते। अगर जैसे आपने यहाँ पे क्लिक किया, अगर यहाँ पे आप ग्रुप सिलेक्शन देखो तो देखो दिख रहा है एक ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे can not group that selection, because यहाँ पे कोई डेटा ही नहीं, यहाँ पे हम लोग ने सिंगल डेटा मेंशन किया है रोज में ओनली डिपार्टमेंट वाइज, तो ये ग्रुप बन नहीं सकता। तो अगर ये ग्रुप के लिए आपको क्या करना है, आपके पास यहाँ पे एक डेट मैंने यहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है, दैट इज हायर डेट करके। हायर डेट को मैंने सेलेक्ट करके रो लेबल के ऊपर डाल दिया, यानी थोड़े अबव साइड में मैंने यहाँ पे रखा। तो जैसे मैंने रो लेबल के ऊपर रखा मैंने उसको, तो यहाँ पे देखो इंडिविजुअल डेट वाइज आपको डेटा रिप्रेजेंट हो रहा है कि जनवरी month, July month, then again November month, then May month, every year wise and वैसे। तो आपको अगर ग्रुप करना है अपने डेटा को, अगर वो ग्रुप किस हिसाब से करना है, अभी आप देखो जैसे यहाँ पे कर्सर रख के आप जैसे ग्रुप सिलेक्शन के अंदर जाते हो तो यहाँ पे आपको दिखेगा मंथ वाइज करना है, क्वार्टर वाइज करना है कि ईयर वाइज करना है। मैंने यहाँ पे मैंने मंथ्स ले लिया है, मैंने ओके किया। सो यहाँ पे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर एंड दिसंबर, ये बारह महीने के हम लोग के यहाँ पे ग्रुप हो गए। लेकिन आपको यहाँ पे ये नहीं पता चलेगा कि कौन से महीने के ही, कौन से ईयर के ग्रुप है। सो आपको ईयर भी इसके साथ लेना है, तो आपको ग्रुप सिलेक्शन में जाके यहाँ पे ईयर्स लेना है एंड ओके करना है। सो 1997 में जैन एंड जुलाई, 1979 में नवंबर मंथ, 1980 में मई मंथ, तो आपको क्लियर आपको डेटा रिप्रेजेंट यहाँ पे मंथ वाइज ईयर वाइज आप कर सकते हो। अनग्रुप करना है तो click on the ungroup, come back to normal, normal format हो जाएगा। अगर आपको ये निकाल ही देना है तो हायर डेट को क्लिक करके बाहर ड्रैग कर दो तो ये नॉर्मल हो जाएगा। ओके, आई होप ये आपको क्लियर हो गया रहेगा इसका ऑप्शन। एंड उसके बाद एक slicer and timeline very important है pivot table में, जो मैं आपको बता रहा हूँ अभी।
स्लाइजर का यूज़ क्या होता है स्टूडेंट्स कि जैसे आप लोग ने अभी फिल्टर देखा, ओके, जैसे हम लोग ने ब्रांच में से हम लोग कोई भी इंडिविजुअल सेलेक्ट करते थे उसमें उसका डेटा यहाँ पे हमारे पास आ जाता था, राइट। वैसे ही हम लोग स्लाइजर यहाँ पे यूज़ करेंगे कि फॉर एग्जांपल मैं स्लाइजर के अंदर जाता हूँ, मैंने यहाँ पे टारगेट किया मेरी ब्रांच को एंड मैंने यहाँ पे ओके कर दिया। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ पे जैसे ब्रांच यहाँ पे दिख रहा है तो मल्टीपल ब्रांच यहाँ पे आपको दिख रही है, क्या Agra and something something different different branches आपको दिख रहे हैं यहाँ पे। अगर मैंने यहाँ पे सपोज बड़ौदा पे क्लिक किया तो आपको सिर्फ डेटा किसका मिल रहा है स्टूडेंट्स, बड़ौदा का मिल रहा है। जैसे मैंने यहाँ पे बैंगलोर पे क्लिक किया तो you will be getting data only on Bangalore. Lucknow पे किया तो लखनऊ का डेटा मिलेगा। वैसे ही आप कोई भी ब्रांच पे आप क्लिक करोगे उसके हिसाब से आपका dataanalysis यहाँ पे होता जाएगा। अगर आप यहाँ पे क्लियर ऑल करते हो तो वापस जैसे नॉर्मल था वैसे डेटा आपको यहाँ पे दिखेगा। आपको आप इसको जिस हिसाब से मिनिमाइज मैक्सिमाइज करना है स्टूडेंट्स, आप अपने हिसाब से यहाँ पे उसको ले। आप बोलोगे कि नहीं मुझे ये ब्रांच इतने में ही आना चाहिए और मल्टीपल कॉलम्स चाहिए, तो यहाँ पे आप कॉलम्स बढ़ा सकते हो। देखो यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे एक ऑप्शन डायलॉग बॉक्स आएगा और यहाँ पे मल्टीपल कॉलम्स जितनी भी चाहिए आप स्टूडेंट्स वैसे बढ़ा के कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आई होप इतना तो आपको समझ में आया रहेगा। ओके, सो, uh, ये नॉर्मल था स्लाइजर ऑप्शन। स्लाइजर के बाद यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है टाइमलाइन। ओके, जैसे हम लोग ने अभी आप यहाँ पे डेट देखा जिसमें ग्रुप अनग्रुप हम लोग अभी कर रहे थे डेट में, तो वैसे ही यहाँ पे एक ऑप्शन है that is timeline, timeline option. तो टाइमलाइन ऑप्शन में जैसे हम लोग जाएंगे यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा हायर डेट एंड ओके करो। सो यहाँ पे देखो यहाँ पे समथिंग डेट सी, तो टाइमलाइन में डेट एंड टाइम ही एप्लीकेबल है, उसमें और कोई ऑप्शन यहाँ पे एप्लीकेबल नहीं होंगे। अगर मैं टाइमलाइन ऑप्शन में जाता हूँ तो यहाँ पे देखो डेट्स आ रही है, यहाँ पे month wise, year wise, quarter wise, day wise. जैसे मैंने यहाँ पे ईयर ले लिया, तो यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट ईयर, आप बोलोगे 1997 का ही डेटा चाहिए तो 1997 पे क्लिक करो, सिर्फ उसके ही डेटा आएंगे। 1998 में तो कुछ ही नहीं है, 1999 में देखूंगा तो यहाँ पे डेटा, यानी आप जिस तरह से क्लिक करोगे उस हिसाब से आपका डेटा यहाँ पे रिप्रेजेंट होगा। आप बोलोगे सारे ईयर का देखना है, क्लियर ऑल करो, नॉर्मल हो जाएगा। वैसे ही आप मंथ वाइज शॉर्ट कर सकते हो, क्वार्टर वाइज कर सकते हो, डे वाइज कर सकते हो। तो इस हिसाब से पूरा एक सिंगल क्लिक पे आपका पूरा dataanalysis हो सकता है students. Okay, I hope you understand group and filter and everything. वैसे ही अगर सपोज फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कोई भी, जैसे मुझे ब-, यहाँ पे इतनी सारी कॉलम्स है, इन केस ये शीट में कोई भी नई कॉलम ऐड हो रही है कि कुछ भी, कुछ भी चेंजेस हो रहा है, तो उसको अपडेट करने के लिए आपको एनालिसिस में रिफ्रेश ऑप्शन यूज़ करना पड़ेगा। ओके, अगर आप रिफ्रेश पिवोट कभी भी ऑटोमेटिक रिफ्रेश नहीं होता, आपको मैन्युअली जाके उसको करना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद अगर सपोज ये पिवोट में मैं आपको एक लास्ट पिवोट में एक ऑप्शन सिखा रहा हूँ, दैट इज पिवोट चार्ट। अभी ये पूरा पिवोट तो बन गया मेरे पास, pivot table is ready. अभी पिवोट जिसमें चार्ट वगैरह से रिप्रेजेंट करना है तो हम लोग पिवोट चार्ट का यूज़ करेंगे, जिसमें आपको कॉलम चार्ट दिया हुआ है, लाइन चार्ट दिया हुआ है, पाई चार्ट दिया हुआ है, बार चार्ट दिया हुआ है। जैसे मैंने फर्स्ट चार्ट में आपको कॉलम दिखा रहा हूँ, सो आपको देखो यहाँ पे कॉलम चार्ट आपके सामने यहाँ पे रिप्रेजेंट हो जा रहा है। ओके, आई होप आपको इतना पूरा समझ में आया रहेगा। सो ये पूरा मैंने यहाँ पे कॉलम चार्ट यहाँ पे बना दिया। अब ये कॉलम चार्ट देखो कितना सिंपल है क्योंकि यहाँ पे एडमिन डिपार्टमेंट, हर एक डिपार्टमेंट आपको यहाँ पे दिख रहा है एक्स एक्सिस में रिप्रेजेंट हो रहे हैं, और यहाँ पे ईस्ट नॉर्थ साउथ वेस्ट करके यहाँ पे रीजन वो पूरा आ गया। यहाँ पे वाई एक्सिस में मेरी यहाँ पे सैलरीज आ गई। ओके स्टूडेंट्स, अभी मुझे क्या चाहिए कि जैसे मैं आप कोई भी, जैसे मैं बैंगलोर पे क्लिक करूँगा सीधा बैंगलोर का चार्ट भी रेडी, बैंगलोर का टेबल भी रेडी। जैसे मैं यहाँ पे कटक पे क्लिक करूँगा उसका डेटा रेडी, यानी सिंगल क्लिक पे आपका पूरा ग्राफ एनालिसिस हो रहा है, पूरा pivot table एनालिसिस हो रहा है। क्लियर ऑल करो, पूरा डेटा एनालिसिस एक साथ, समझ में आ रहा है। सो ये पूरा इजी से आप पूरा डेटा एनालिसिस यहाँ पे कर सकते हो। आई होप सब लोग को बहुत अच्छा से समझ में आया रहेगा। एंड सेम लाइक अगर सपोज चार्ट और भी चाहिए, आप पिवोट चार्ट पे जाके, जैसे मैंने यहाँ पे पाई चार्ट लिया एंड ओके किया, तो आपके पास पाई चार्ट भी यहाँ पे रेडी हो सकता है। ओके, सो जैसे आप क्लिक करोगे उसके हिसाब से आपका डेटा एनालिसिस यहाँ पे हो सकता है स्टूडेंट्स। ओके, सो अभी जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया जैसे दिल्ली पे, तो आपको दिल्ली का चार्ट मिलेगा। मैंने यहाँ पे जम्मू पे क्लिक किया तो जम्मू के चार्ट्स मिलेंगे। क्लियर ऑल करूँगा तो कम बैक टू नॉर्मल। समझ में आया? ओके, सो ये था पूरा एंटायर योर pivot table. अभी पूरा आप प्रैक्टिस कीजिए पिवोट के, ये वीडियो को बार बार देखिए ताकि आप भूलो नहीं। ये तो मैंने आपको सिंपल सा बेसिक्स pivot table अभी बताया है, और भी आगे धीरे धीरे डे बाय डे मैं आपको वीडियोस बताते रहूँगा। होप स्टूडेंट्स आप लोग को इतना समझ में आया रहेगा pivot table में। सो, ये पूरा कंप्लीट pivot table ऐसे यूज़ होता है। एंड आई होप बहुत अच्छा नॉलेज मिला है आपको स्टूडेंट्स। सो आज तो सिर्फ मैंने आपको पिवोट के रिलेटेड आपको नॉलेज दिया, उससे वैसे ही आपको मैं डे बाय डे हर एक टॉपिक में आपको, uh, ऐसे ही वीडियोस बना के आपको व्हाट्सअप कर दूंगा। सो आई होप आप लोग पूरा वीडियो एंड तक देखोगे एंड जितना हो सके उतना नॉलेज लोगे। Okay, thank you so much.